तो यार नीट 2021, 22, 23 के पेपर्स अगर आप एनालाइज करोगे तो एक ट्रेंड जो देखने को मिल रहा है वो ये है कि केमिस्ट्री अब पहले जैसा इजी नहीं रहा। केमिस्ट्री अब जो है कंपेरेटिवली थोड़ा सा टफ आने लग गया है। तो यार केमिस्ट्री के लिए क्या ऐसा करें जिससे हम अपने स्कोर को इंप्रूव कर सके, और अभी जितना भी टाइम रिमेनिंग है उस टाइम में कैसे केमिस्ट्री को प्लान करना है, किस तरीके से अपने स्कोर को इंप्रूव करना है और 160 प्लस जो का जो टारगेट है वो आप कैसे कर सकते हैं, आज के इस वीडियो में बताऊंगा। Hello everyone, this is Soyeb Aftab, NEET 2020 all India rank 1। और यार बिना टाइम वेस्ट किए इस चीज को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा कि यार अभी अगर आपका जो केमिस्ट्री का लेवल है, अगर आपके मॉक टेस्ट में बहुत कम नंबर आ रहे हैं, तो आप इस वीडियो के थ्रू, अगर आप इस वीडियो में जो मैं प्लान बताऊंगा अगर उसे स्टिक करते हो तो आराम से 100 प्लस 120 प्लस तो आप स्कोर कर ही लोगे। और अगर आप ऑलरेडी ठीक ठाक परफॉर्म कर रहे थे, 100 120 नंबर के आसपास आपके ऑलरेडी आ रहे थे, तो आप आराम से 160 प्लस 170 प्लस तो एक्सपेक्ट कर सकते हो। करना क्या है, जो मैं प्लान बताऊं उससे एकदम स्टिक करना, जितना स्टडी आवर्स बताऊं, जितना डिस्ट्रीब्यूशन बताऊं, जिस चैप्टर में जितना वेटेज बताऊं उसके अकॉर्डिंग ही प्लान करना, कुछ भी एक्स्ट्रा कुछ भी फालतू बिल्कुल मत पढ़ना। तो चलो यार देखते हैं। सबसे पहले कितना टाइम बचा हुआ है आपके पास। 60 दिन अगर मैं मान के चलूं तो 4 घंटे पर डे आपको केमिस्ट्री में देना है। अब रोज केमिस्ट्री पढ़ो जरूरी नहीं है, हो सकता है किसी दिन सिर्फ फिजिक्स पढ़ा और बायो किया, या फिर किसी दिन सिर्फ आ, सिर्फ और सिर्फ बायो किया, किसी दिन ओनली फिजिक्स करा, जो भी हो, बट ऑन एन एवरेज अगर आप पर डे 13 से 14 घंटे पढ़ रहे हो, जो कि इस पॉइंट ऑफ टाइम पे एब्सोल्युटली आपको पढ़ना ही चाहिए, तो उसमें से आप 4 घंटे ऑन एन एवरेज आपका, ठीक है, हर दिन का 4 घंटे ऑन एन एवरेज केमिस्ट्री के लिए आएगा। और अगर मैं इसको 60 से मल्टीप्लाई करूँ, हमारे पास 240 घंटे हैं। मॉक टेस्ट के लिए थोड़ा टाइम हटा देता हूँ क्योंकि आप बहुत बार मॉक टेस्ट वगैरह दे रहे होगे, तो 210 घंटे के आसपास हमारे पास है। इसको दो पार्ट में स्प्लिट किया मैंने, एक तो फर्स्ट रीड के लिए मैंने 140 घंटे अलॉट किए हैं और सेकंड रीड के लिए 70। अभी कैसे होगा, कितना इसमें क्या पढ़ना है, ऑर्गेनिक इनऑर्गेनिक फिजिकल सबकी अलग बताऊंगा, किसमें क्या पढ़ना है बताऊंगा। तो यार देखो स्टडी आवर्स का तो ठीक है, बट रिसोर्सेज कौन से यूज करने हैं, कहाँ से करना है। अगर आपको क्रैश कोर्स के थ्रू पूरा जो है सिलेबस कंप्लीट करना है तो उसके लिए अभी इस पॉइंट ऑफ टाइम पे एक बहुत बढ़िया रिसोर्स है एनसीईआरटी। अगर आपको रिवाइज करना है, बहुत बढ़िया एक अपॉर्चुनिटी है आपके लिए, क्योंकि ये कंप्लीटली फ्री ऑफर है अनअकैडमी की तरफ से। यार Unacademy Learning Festival है जो कि एक हफ्ते के लिए, यानी कि मार्च 8 से ये ऑफर शुरू हुआ था, मार्च 8 से मार्च 15 तक क्या होगा, आपको कंप्लीटली फ्री एक्सेस मिलेगा प्लस सब्सक्रिप्शन का। प्लस में जितने भी बैचेस चलते हैं सबके लाइव लेक्चर्स का आपको एक्सेस मिलेगा, जितने भी पुराने रिकॉर्डेड लेक्चर्स है उनका एक्सेस मिलेगा, 24/7 जो डाउट सॉल्विंग की फैसिलिटीज है वो भी आप अवेल कर सकते हैं, जो स्टडी मटेरियल है जो एक्सपर्ट्स ने क्यूरेट किया वो आपको मिलेगा, टॉप एडुकेटर्स के स्टडी मटेरियल के साथ साथ जितने भी मॉक टेस्ट हो गए, टेस्ट सीरीज हो गए, सबका एक्सेस आपको फ्री है। 2 लाख से भी ज्यादा प्रैक्टिस क्वेश्चंस भी यहाँ पे अवेलेबल है, सब कुछ कंप्लीटली फ्री है। कैसे साइन अप करना है आप, फिर इसको एक्सेस कैसे करोगे, नीचे मैं डिस्क्रिप्शन पे लिंक डाल दूंगा। जब आप लिंक को क्लिक करोगे तो आपको मोबाइल नंबर से साइन अप करना रहेगा, ओटीपी डाल देना। उसके बाद आपका जो टारगेट है यानी कि नीट यूजी वो ऑलरेडी सिलेक्टेड रहेगा क्योंकि लिंक में नीट का ही डाल रहा हूँ, और आपका जो कोड है वो भी इस लिंक का ही पार्ट है, तो वो ऑलरेडी सिलेक्टेड रहेगा, कुछ नहीं करना है। उसके बाद आपको सीधे ऐप पे जाके आपका जब सब्सक्रिप्शन एक्टिव हो जाए आपको ऐप पे जाके उसको बस एक्सेस करना है। फिर अभी जाके लिंक को चेकआउट कर लो। अब आगे बढ़ते हैं वीडियो की तरफ। तो यार इसके बाद हम आते हैं ऑर्गेनिक पे कि यार ऑर्गेनिक को कैसे पढ़ना है, हमें ऑर्गेनिक को कैसे टैकल करना है, कितना टाइम देना है, कितना क्या अलॉट करना है। तो देखो इलेवेंथ में जो मेन पार्ट है वो जीओसी वाला पार्ट है और हाइड्रोकार्बन है, दो ही चैप्टर है। तो जीओसी में देखो क्या क्या आता है। यहाँ पे इंपॉर्टेंट है कि आप चीजों को थोड़ा कंसेप्चुअली पढ़ो, क्योंकि देखो वन शॉट के लिए तो मैंने डेफिनेटली देखो दो तीन चीजें हैं ऑर्गेनिक में, आपको वन शॉट लेक्चर्स देखने हैं, डेफिनेटली देखने हैं, उसके साथ साथ आपको फिर क्वेश्चन प्रैक्टिस करना है और एनसीईआरटी पढ़ना है। तो अगर मैं वन शॉट की बात करूं, मोस्टली मैंने जितने वीडियोस देखे यूट्यूब पे अवेलेबल है वो दो ढाई घंटे के आसपास के जो आपको कंप्लीट जीओसी करवा रहे हैं, उसके अंदर आप थोड़ा कंसेप्चुअली पढ़ने की कोशिश करो। अगर आपके अच्छे नोट्स बने हुए हैं तो आप पहले नॉमेनक्लेचर सीखो कि हाँ नेमिंग कैसे होती है ऑर्गेनिक कंपाउंड्स की, उसके बाद आइसोमेरिज्म पे आओगे, क्या क्या डिफरेंट टाइप्स ऑफ आइसोमेरिज्म होता है, उसके बाद जो भी एम इफेक्ट हो गया, एच इफेक्ट हो गया, आई इफेक्ट हो गया, जितने भी रिएक्शन मैकेनिज्म वाली चीजें हैं, बेसिक बेसिक एसिडिक स्ट्रेंथ हो गया, बेसिक स्ट्रेंथ, इसमें से ऑलमोस्ट हर साल क्वेश्चन आता है। फिर एरोमेटिसिटी हो गई, इसमें से जो है पक्का क्वेश्चंस आते हैं। तो आपको जो बेसिक कॉन्सेप्ट्स है, एसिडिक स्ट्रेंथ हो गया, बेसिक स्ट्रेंथ हो गया, स्टेबिलिटी ऑफ कार्बोकैटायन हो गया, स्टेबिलिटी ऑफ कार्बेनायन हो गया, एरोमेटिसिटी, ये बेसिक चीजें आपको डेफिनेटली आनी चाहिए जीओसी वाले पार्ट में। उसके बाद आप आओगे हाइड्रोकार्बन्स में। हाइड्रोकार्बन्स में दो घंटा मैंने वन शॉट लेक्चर्स के लिए अलॉट किया है, क्वेश्चन प्रैक्टिस भी दो घंटे और एनसीईआरटी एक घंटा, ठीक है। तो अब यहाँ पे एक और चीज आती है जो प्रैक्टिकल केमिस्ट्री वाला पार्ट होता है, वो भी जीओसी में भी है। तो मतलब अगर आप चैप्टर पढ़ोगे तो एनसीईआरटी के अंदर ही है। प्रैक्टिकल में जो qualitative and quantitative analysis of compounds, उसमें जितने भी चीजें हैं, क्रोमेटोग्राफी वाला पार्ट हो गया, फिर आपका जो नाइट्रोजन एस्टिमेशन हो गया, जेल्डाल मेथड, डुमास मेथड, जितने भी चीजें हैं वो सब आपको थोड़ा एनसीईआरटी थोड़ा थ्योरेटिकल ओरिएंटेड ज्यादा पढ़ना है। उसके लिए आप वो मोस्टली या तो वन शॉट में कवर हो जाएगा, नहीं भी कवर हो जाएगा तो प्रैक्टिकल केमिस्ट्री करके अगर आप देखोगे जो एनएमसी के अपडेटेड सिलेबस है उसमें उन्होंने प्रैक्टिकल केमिस्ट्री का अलग से दे रखा है, तो उसमें क्वालिटेटिव क्वांटिटेटिव एनालिसिस ही आता है मेनली। तो कुछ लोग कह रहे हैं कि उसमें केमिस्ट्री इन एवरीडे लाइफ भी है, तो आप वो भी पढ़ सकते हो केमिस्ट्री इन एवरीडे लाइफ, क्योंकि बायोमोलिक्यूल तो है बट पॉलीमर हटा दिया गया है, तो बायोमोलिक्यूल आपको पढ़ना है। Chemistry in everyday life mostly पढ़ लो, वैसे तो नहीं दिया बट प्रैक्टिकल केमिस्ट्री का पार्ट बोल रहे हैं, तो ये दो पार्ट आपको पढ़ना है, ये थियोरेटिकल हो गया, तो ये एनसीईआरटी से आपको पढ़ना है, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने पूरा एस्टिमेट डाल रखा है, ये मैं अपने Telegram channel पे भी डाल दूंगा। तो ऑन एन एवरेज अगर आप देखोगे तो 45 आवर्स के अंदर आप ये कंप्लीट कर सकते हो। तो ये चार्ट देख लेना किसमें कितना टाइम देना है, आपको आराम से पता लग जाएगा। थोड़ा सा टाइम मैंने इंपॉर्टेंट चीजों के लिए रिविजन रिकॉल के लिए रख रखा है। बारह घंटे जो है आप आपके इंपॉर्टेंट रिवीजन और रिकॉल पे दे दो। उसमें क्या क्या करना है, इंपॉर्टेंट रिकॉल पे क्या क्या करना है, जितने भी नेम रिएक्शंस है उसके लिए क्या करोगे आप एक नोटबुक लो और नेम रिएक्शंस को लिखना चालू करो, ठीक है। और फिर जितने भी चैप्टर वाइज उसको लिख लो कि हाँ ये वाला चैप्टर है, जैसे मान लेते हैं हेलो एल्केन, उसके अंदर जितने भी नेम रिएक्शन उसको लिख लो, उसका जो भी इंपॉर्टेंट पार्ट्स है उसको कैसे पढ़ना है, ये मैंने एनसीईआरटी वाले वीडियो में बता रखा था कि उसमें हमें क्या क्या लिखना होता है। जैसे एनसीईआरटी में अगर आप पढ़ते पढ़ते किसी भी नेम रिएक्शन पे आए तो उसके इंपॉर्टेंट चीजें उसी में साइड में आप लिख लो कि यार नेम रिएक्शन का रिएक्टेंट क्या है, प्रोडक्ट क्या है, फिर इसमें यील्ड कितना है, अगर यील्ड या कोई भी स्पेशल इन्फॉर्मेशन दी होती है, मैकेनिज्म में अगर कोई चेंज होता है तो क्या उसमें फर्क पड़ता है, फिर उसके अलावा कैटलिस्ट हो गया, प्रेशर कितना है, टेम्परेचर कितना है, ये सब चीजें आपको लिख लेना होता है। तो नेम रिएक्शंस में जितना भी पार्ट है सारे बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं।
मैकेनिज्म, नेम रिएक्शन का ही मैकेनिज्म इंपॉर्टेंट होता है, बाकी रिएक्शंस कितने ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। एक्सेप्शंस देख लेना, कहीं पे भी कोई एक्सेप्शन हो, कोई ऑर्डर हो, उस ऑर्डर के अंदर कुछ एक्सेप्शन हो सकता है, तो जितने भी एक्सेप्शंस एनसीईआरटी में दिए हुए हैं plus theoretical chapters, theoretical chapters अगर आप फिर से रिवाइज करना चाहते हो आपके नोट्स जो आपने बनाए हैं या फिर एनसीईआरटी में अगर आपने हाईलाइट कर रखा है तो उसके लिए मैंने 12 घंटे, तो ये फर्स्ट रीड के अंदर ही आता है क्योंकि आपको यहाँ पे इसको स्पेशल फोकस देना है, ठीक है। चलो अब हम आते हैं इनऑर्गेनिक पे। इनऑर्गेनिक का देख लो, इनऑर्गेनिक में यार periodic table, chemical bonding, coordination, DNF block, P block, जो मेनली पेपर आएगा वो पहले तीन चैप्टर में आएगा, periodic table, chemical bonding, coordination compound, क्योंकि पी ब्लॉक कंप्लीट नहीं है, P block according to new NMC syllabus जो इंट्रो वाला पार्ट है वही है, एस ब्लॉक और हाइड्रोजन तो प्रॉपरली रिमूव कर दिया गया, ठीक है। तो periodic table, chemical bonding, coordination में, और इसका एक इंप्लीकेशन ये भी है कि इनऑर्गेनिक से शायद अब नंबर ऑफ क्वेश्चन थोड़े कम हो सकते हैं। जैसे अ, पहले जब 45 ही क्वेश्चंस आते थे तो 15 15 15 का डिस्ट्रीब्यूशन रहता था, अब तो खैर 50 क्वेश्चंस आते हैं total, section A section B, तो आप मान के चलो 12-13 क्वेश्चन के आसपास हो सकता है, मतलब इनऑर्गेनिक के नंबर ऑफ क्वेश्चंस थोड़े कम हो जाए। इसके अलावा तो इसका एक और मतलब ये भी है कि जो ये तीन चैप्टर इसका वेटेज और बढ़ गया, यानी कि केमिकल बॉन्डिंग में से ही मोस्टली क्वेश्चंस आएँगे, पहले भी आते थे बट अब और ज्यादा आएँगे, पीरियोडिक टेबल में से ज्यादा क्वेश्चन आएँगे और कोऑर्डिनेशन से ज्यादा क्वेश्चन आएँगे। तो इन तीन चैप्टर को आपको ढंग से पढ़ना है। मैंने देखो वन शॉट में भी काफी ज्यादा टाइम अलॉट कर रखा है, केमिकल बॉन्डिंग में 4 घंटे, कोऑर्डिनेशन में 4 घंटे, अगर थोड़ा ज्यादा भी टाइम लगे तो आप ले लो, लेकिन इन दो चैप्टर को आपको बहुत ढंग से करना है। पीरियोडिक टेबल वैसे तो बहुत इंपॉर्टेंट है बट इतना ज्यादा लेंदी नहीं है, छोटा सा चैप्टर है, तो इसलिए मैंने ज्यादा टाइम इसको नहीं दिया, 2.5 घंटे के आसपास में आराम से वन शॉट इसका कवर हो सकता है। फिर मैंने प्रीवियस ईयर टॉपिक्स वाले जो क्वेश्चन है उस पर स्पेशल एम्फेसिस किया, क्योंकि इनऑर्गेनिक के क्वेश्चन अगर आप देखोगे तो बहुत ज्यादा वेरिएशंस नहीं होते। टाइम टू टाइम अगर आप देखोगे हर पेपर में, जैसे फिजिकल केमिस्ट्री में ये चीज है कि फिजिकल के जो क्वेश्चन है वो हर बार ही थोड़े थोड़े चेंज हो जाते हैं, ऐसा कोई फिक्स्ड पैटर्न वाला क्वेश्चन नहीं होता है। मोस्टली आप देखना कई सारे चेंजेस होते हैं, बट इनऑर्गेनिक में प्रीवियस ईयर टॉपिक्स बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, तो प्रीवियस ईयर टॉपिक जरूर देखना। जैसे क्या क्या इंपॉर्टेंट है मैंने यहाँ पे लिख रखा है, देखो पीरियोडिक टेबल में जो ट्रेंड्स हो गया, आइसोइलेक्ट्रॉनिक स्पीशीज हो गई, तो उसमें जो ऑर्डर होता है, ठीक है, आइसोइलेक्ट्रॉनिक स्पीशीज के एटॉमिक रेडियस का ऑर्डर हो गया, तो इस टाइप से क्वेश्चंस आते हैं। जितने भी ट्रेंड्स हो गए, I P, E A, है ना। फिर आपके एक्सेप्शंस, अगर कहीं पे आयोनाइजेशन पोटेंशियल का कोई एक्सेप्शन है, कहीं पे एटॉमिक साइज का कोई एक्सेप्शन है, इस टाइप से एक्सेप्शन वाले, अ, केसेस भी आते हैं। फिर आपका इलेक्ट्रॉन एफिनिटी हो गया, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी हो गया, ये सबके ऑर्डर्स वगैरह पूछे जा सकते हैं, ठीक है। चलो फिर, अ, केमिकल बॉन्डिंग के अंदर अगर आप थोड़ा एनालाइज करोगे तो डाइपोल मोमेंट का क्वेश्चन ऑलमोस्ट हर साल आता है, शेप हो गया, हाइब्रिडाइजेशन हो गया, मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल थ्योरी में जो बॉन्ड ऑर्डर हो गया, बॉन्ड ऑर्डर का क्वेश्चन बहुत ज्यादा आता है। तो ये वाले जो टॉपिक्स है ये ढंग से करके चले जाना। फिर कोऑर्डिनेशन कंपाउंड्स में वही नॉमेनक्लेचर वाला पार्ट हो गया, नॉमेनक्लेचर हो गया, फिर वीबीटी हो गया, सीएफटी हो गया, इसके जितने भी पार्ट्स है, तो इसका थोड़ा बहुत थ्योरेटिकल वाला पोर्शन भी है लास्ट में अगर आप देखोगे तो एनसीईआरटी के अंदर। ये जो तीन पहले चैप्टर्स है ना, ये थोड़े ज्यादा कंसेप्चुअल है। इनऑर्गेनिक हम कहते हैं ना कि हमें बायो की तरह पढ़नी चाहिए, तो डेफिनेटली ये तो श्योर है कि इनऑर्गेनिक एकदम बायो की तरह पढ़नी चाहिए, एक एक लाइन एनसीईआरटी की इंपॉर्टेंट होती है, नो डाउट। बट ये जो पहले तीन चैप्टर है, periodic table, chemical bonding, coordination compound, ये थोड़ा कंसेप्चुअल ज्यादा है। अगर आप इसमें नोट्स पे ज्यादा फोकस करोगे या फिर वन शॉट लेक्चर्स पे टीचर के पढ़ाने पे फोकस करोगे तो आपको काफी अच्छा समझ आएगा।
बट जो ब्लॉक केमिस्ट्री के लिए मैं हमेशा से बोलता था कि प्रॉपर बायो की तरह है, आप एक एक लाइन पढ़ो, एक एक लाइन से क्वेश्चन बनाने की कोशिश करो, जहां से भी क्वेश्चन आपको लगता है बन सकता है आप उस चीज को पढ़ने की कोशिश करो, ठीक है। तो एनसीईआरटी बेस ज्यादा है यहाँ पे, तो यहाँ पे मैंने थोड़ा सा टाइम भी ज़्यादा दे रखा है। देखो एक घंटा स्लैश तीन घंटा डिपेंड करता है कि अगर आप पी ब्लॉक को थोड़ा डिटेल में पढ़ना चाहते हो पढ़ सकते हो, but P block according to NMC syllabus सिर्फ इंट्रो वाला पार्ट ही है, ठीक है। चलो तो यहाँ पे वन शॉट लेक्चर्स आपको करना है, फिर प्रीवियस ईयर टॉपिक्स पे बेस्ड क्वेश्चन प्रैक्टिस करनी है, एक एक घंटा ही मैंने रख रखा है, तो ये देख लेना, इससे कोई ना कोई रिसोर्स आपको मिल जाएगा। प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस नहीं, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस जिस टॉपिक्स आए उस पे बेस्ड क्वेश्चन प्रैक्टिस करनी है, ठीक है। फिर एनसीईआरटी के लिए मैंने ठीक ठाक टाइम अलॉट कर रखा है, क्योंकि इनऑर्गेनिक है, एनसीईआरटी तो इंपॉर्टेंट है ही सही, तो ढंग से पढ़ना इसको। और एनसीईआरटी बेस्ड क्वेश्चन आप कोई भी जो भी आपको मटेरियल होता है आप उससे प्रैक्टिस कर सकते हो, या फिर अभी जैसे Unacademy Learning Festival चल रहा है तो एनसीईआरटी बेस्ड जो रिविजन है आप वो भी कर सकते हो इजीली। तो ये भी आपका 45 आवर्स के आसपास आ गया, ऑर्गेनिक भी आपका 45 आवर्स के आसपास का आ गया। फिजिकल केमिस्ट्री में अगर मैं बोलूँ सात चैप्टर है, सात चैप्टर में अगर आप वन शॉट लेक्चर आपको करना है, फिर हैंडबुक करना है। अब देखो ना ऑर्गेनिक में ना इनऑर्गेनिक में मैंने कहीं भी हैंडबुक का नाम नहीं लिया। हैंडबुक क्या होती है, क्योंकि फिजिकल केमिस्ट्री में अगर आप देखोगे तो फॉर्मूले बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं, तो सारे फॉर्मूले आपको एकदम tips पे होने चाहिए कि हाँ ये फॉर्मूला है, ये क्वेश्चन अगर आ गया तो मेरे को ये फॉर्मूला लगाना है, वैल्यूज पुट करनी है, आंसर आएगा, जस्ट लाइक फिजिक्स। तो इसलिए हैंडबुक बहुत इंपॉर्टेंट है। हैंडबुक कहाँ मिलेगा, मेरे Telegram channel के लिंक में नीचे डाल दूंगा। Telegram channel के फाइल्स वाले सेक्शन पे चले आना, आपको हैंडबुक मिल जाएगी। हैंडबुक क्या होता है, एक या दो पेज के अंदर आपको उस चैप्टर के अंदर जितने भी इंपॉर्टेंट फॉर्मूले सब कुछ एक दो पेज के अंदर लिस्टेड होता है। तो आप पहले वन शॉट लेक्चर देख लो, क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करना है, फॉर्मूला कैसे आया है, फॉर्मूला का क्या इंपॉर्टेंस है, फॉर्मूला याद कर लो। वन शॉट लेक्चर अगर आपने ध्यान से देखा है तो आधे घंटे के अंदर अंदर आप हैंडबुक को आराम से रिवाइज कर सकते हो। तो सात इंटू आधे घंटा साढ़े तीन यानी चार घंटा मैंने यहाँ पे हैंडबुक को टोटल दे दिया है। फिर उसके बाद आपको क्वेश्चन प्रैक्टिस करना है, प्रीवियस टॉपिक पे बेस्ड करो और थोड़ा बहुत एक्स्ट्रा क्वेश्चन पे प्रैक्टिस कर लो। अब यहाँ पे एनसीईआरटी को भी मैंने टाइम दिया है। वैसे तो फिजिकल केमिस्ट्री में एनसीईआरटी इतना इंपॉर्टेंट नहीं होता है, कुछ चैप्टर्स हैं, सॉल्यूशंस हो गया, थोड़ा बहुत उसमें एनसीईआरटी इंपॉर्टेंट है, तो कुछ चैप्टर में एनसीईआरटी इंपॉर्टेंट होता है, तो जो थ्योरेटिकल चैप्टर है उस पर थोड़ा देख लेना, एनसीईआरटी उसमें ढंग से पढ़ना। बट बाकी चैप्टर्स के लिए भी एनसीईआरटी अब इंपॉर्टेंट हो गई, क्योंकि फिजिकल केमिस्ट्री में असर्शन रीजन टाइप क्वेश्चन आ रहे हैं जो एनसीईआरटी की लाइनों से बन रहे हैं। तो फिजिकल केमिस्ट्री में पहले इतना इंपॉर्टेंट नहीं था, बट अब खैर सबके लिए ही एनसीईआरटी इंपॉर्टेंट हो गया। तो एनसीईआरटी पढ़ लेना। कैसे पढ़ना है, अगर आपको उसके लिए एक डिटेल ट्यूटोरियल चाहिए कि एनसीईआरटी फिजिकल केमिस्ट्री के लिए कैसे पढ़नी है, इनऑर्गेनिक के लिए एनसीईआरटी कैसे पढ़े और ऑर्गेनिक के लिए कैसे पढ़े, उसके लिए एक सेपरेट वीडियो है, तो वो वीडियो भी आप मेरे चैनल पे चेकआउट कर सकते हो। इसके लिए मैंने टाइम अलॉट कर दिया। टोटल टाइम अगर आप कैलकुलेट करोगे अराउंड फिफ्टी आवर्स के आसपास का आ रहा है, तो forty five, forty five, fifty, around one forty hours में आप फर्स्ट रीड कंप्लीटली कर सकते हो और इजीली सारा सिलेबस कंप्लीट करके कर सकते हो। इसके अलावा सेकेंड रिविजन पे वन शॉट मोस्टली एलिमिनेट कर दो, ठीक है, वन शॉट आपको करने की जरूरत नहीं है, बट जो भी आपने notes बनाए, जो भी आपने एनसीईआरटी में हाईलाइट्स किए, जो भी आपने क्वेश्चन प्रैक्टिस की, प्लस मॉक टेस्ट का ढंग से यूज करो। Mock test time to time देते रहोगे, आपको टाइम टू टाइम पता लगता रहेगा कौन से चैप्टर्स आपके वीक है, कौन से टॉपिक्स आपके वीक है, कौन से पार्ट्स ऐसे हैं जहां से आपके क्वेश्चन बार बार गलत हो रहे हैं, उन पार्ट्स की आपको ज्यादा प्रैक्टिस करनी है, उन बाकी के जो सत्तर घंटे जो आप सेकंड रिविजन कर रहे होगे। सर होपफुली आपको ये वीडियो हेल्पफुल रहा होगा। ये जो प्लानर है, ये प्लानर मैं अपने टेलीग्राम पे डाल दूंगा और वन शॉट वीडियोस के लिंक भी, जैसे कि मैंने फिजिक्स में मैंने बता दिया था, मैंने लिंक्स नहीं डाले थे बट बता दिया था मैं टेलीग्राम पे कि कहाँ कहाँ से आप कर सकते हो। मैं बता दूंगा कौन से अच्छे टीचर्स हैं, कौन से अच्छे चैनल्स हैं, वो मेंशन कर दूंगा। So that was it for today, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक करना और कमेंट्स बताना नेक्स्ट वीडियो किस पे।